नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। दोस्तों आज का वीडियो थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज मैं लेकर के आया हूं आपके लिए parker के सारे FOUNTAIN PEN जो कि अभी मार्केट में अवेलेबल हैं। वीडियो अंत तक देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला FOUNTAIN PEN आप यहाँ पे देखिए, मेरे पास है Parker Beta Neo fountain pen. पूरा प्लास्टिक का FOUNTAIN PEN है, सबसे बेसिक FOUNTAIN PEN आता है। इसका प्राइस आपको मिलेगा लगभग डेढ़ सौ रुपये। और ये देखिए ऊपर जो कैप है वो हेक्सागोनिकल शेप में होती है, यहाँ पे बिल्कुल राउंड होता है। अच्छा एक बता देता हूँ, यहाँ पे क्लिप के नीचे parker लिखा रहता है हमेशा सभी FOUNTAIN PEN में, और पीछे की तरफ एक कोड लिखा रहता है यहाँ पे। ये है सेक्शन, इस तरह का आपको सेक्शन मिलेगा, थोड़ा सा टेपर सेक्शन मिलता है। निब बिल्कुल बेसिक टाइप का निब आपको मिलता है, और जो कन्वर्टर मिलता है वो पुश पुल टाइप कन्वर्टर इस FOUNTAIN PEN में आपको मिल जाता है। नेक्स्ट जो FOUNTAIN PEN है वो parker बेटा स्टैंडर्ड है। इस तरह का FOUNTAIN PEN पहले आते थे, अभी ये अवेलेबल नहीं है मार्केट में। इसके, इसके जगह पर जो FOUNTAIN PEN आता है Parker Beta premium fountain pen आता है, जिसके अंदर आपको कैप थोड़ी सी डिफरेंट मिल जाती है। इसमें कैप जो है एल्यूमिनियम की बना दी गई है। क्लिप आपको उसी तरह की सेम क्लिप मिलती है। थोड़ा सा इनमें जो है निब का भी डिफरेंस है। यहाँ पे निब देखिए आपका parker बेटा स्टैंडर्ड में ट्रायंगुलर फेस के साथ आता था, और यहाँ पे इस तरह का निब आपको मिलता है। बाकी सभी पूरा FOUNTAIN PEN सेम ही आपको मिल जाता है। नेक्स्ट जो FOUNTAIN PEN है वो PARKER VECTOR है। ये FOUNTAIN PEN है, ये थोड़ा बेटर FOUNTAIN PEN आ जाता है। अगर बाई करना है आप इस FOUNTAIN PEN को बाई कर सकते हैं। थोड़ा स्लीक FOUNTAIN PEN होता है। क्लिप इसमें भी सिंपल आती है, पीछे की तरफ पर एक फिटिंग मिलती है जो कि क्रोम कोटेड रहती है। ये प्लास्टिक में मिलता है, प्लास्टिक और मेटल का कॉम्बिनेशन मिलता है, पूरा मेटल का भी FOUNTAIN PEN मिल जाता है SS मटेरियल के साथ। जो प्लास्टिक है उसके नीचे जो सेक्शन है वो स्टेनलेस स्टील ब्रश पैटर्न में आपको मिलता है। इसका निब डिफरेंट ट्रायंगुलर फेस के साथ मिलता है, ये थोड़ा सा बेटर निब है। तो दोस्तों इसकी रेंज है 300 से लेकर के 700 रुपये। अब वो डिपेंड करता है मटेरियल के ऊपर, किस मटेरियल का FOUNTAIN PEN बना है। तो ये है Parker Vector. Next fountain pen है PARKER FOLIO. थोड़ा सा नया FOUNTAIN PEN है, प्लास्टिक का भी मिल जाएगा और स्टेनलेस स्टील का भी मिल जाएगा। तो इस तरीके का ये FOUNTAIN PEN है। इसके अंदर निब इस तरीके का आपको मिल जाता है, और सेक्शन आप देखिए प्लास्टिक का सेक्शन आपको मिलता है। थोड़ी सी प्रॉब्लम प्लास्टिक वाले वर्जन में ये है कि अगर यहाँ पे कन्वर्टर लगा देते हैं तो ये फंस के अंदर जाता है, जो कि प्रॉब्लम आपकी सोल्व कर दी गई है ये स्टेनलेस स्टील वाले वर्जन के अंदर, जिसके अंदर आपको कैप स्टेनलेस स्टील की मिलती है, बैरल स्टेनलेस स्टील का मिलता है, लेकिन जो सेक्शन है वो प्लास्टिक का ही आपको मिलता है, यानी कि आपका सेक्शन में कोई चेंज नहीं किया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों FOUNTAIN PEN लगभग सेम है। तो इस तरीके से ये FOUNTAIN PEN भी आप बाई कर सकते हैं। इसकी जो रेंज है वो साढ़े तीन सौ से लेकर के चार सौ रुपये की रेंज में ये FOUNTAIN PEN मिलता है। नेक्स्ट FOUNTAIN PEN है PARKER FRONTIER. तो ये वाला FOUNTAIN PEN देखिए मेटेलिक FOUNTAIN PEN होता है और इसके ऊपर ये ब्लैक कोटिंग की गई है। बहुत ही खूबसूरत FOUNTAIN पेन देखने में लगता है, गिफ्ट करने के लिए काफ़ी अच्छा FOUNTAIN पेन है। 500 से 700 की रेंज में ये FOUNTAIN पेन मिल जाता है। ये प्लास्टिक का आपको सेक्शन यहाँ पे मिलता है। निब इसमें थोड़ा सा बड़ा सा साइज का निब, जिस तरीके का Parker Sonnet में है उस तरीके का निब मिल जाता है। हालांकि उतना बेटर निब ये नहीं है। अंदर की तरफ अगर आप देखें कन्वर्टर, वही पुश पुल टाइप कन्वर्टर आपको इसमें भी मिल जाता है। इसका एक वर्जन आता है ये स्टेनलेस स्टील का, आप देख सकते हैं। आपको दो तरह की ट्रिम मिल जाती हैं, आपको चाहे तो क्रोम ट्रिम में लीजिए या आप गोल्डन ट्रिम में भी इस FOUNTAIN पेन को बाई कर सकते हैं। FOUNTAIN पेन बिल्कुल सेम ही है, जो सेक्शन है आपको वही सेम प्लास्टिक का मिलता है, बाकी ऊपर का जो मटेरियल है ये आपको डिफरेंट मिल जाता है। तो FOUNTAIN पेन ये भी काफ़ी अच्छा है। नेक्स्ट जो FOUNTAIN पेन आता है PARKER ASTER है। ये 1300 से 1500 की रेंज में FOUNTAIN पेन आता है। इसके ऊपर कोटिंग बहुत ही बेहतरीन लेकर कोटिंग आपको मिलती है। मुझे बहुत पर्सनली अच्छा FOUNTAIN पेन ये लगता है। गोल्डन ट्रिम के साथ बहुत ही खूबसूरत FOUNTAIN पेन लगता है। सिल्वर ट्रिम के साथ भी ये FOUNTAIN पेन आता है। और इसके अंदर आप सेक्शन देख सकते हैं, ब्रश पैटर्न में गोल्डन ये सेक्शन थोड़ा सा टेपर आपको मिलता है। निब उसी तरीके का मिलता है, मतलब शेप आपको सेम ही निब मिलेगी निब की जो कि PARKER Beta Premium में मिलती है, उसी तरीके का निब मिलता है, लेकिन बेटर निब आपको यहाँ पे मिल जाता है। बैरल मेटल का है, ऊपर इस पर लेकर कोटिंग है, कन्वर्टर आपको वही पुश पुल टाइप मिल जाता है। नेक्स्ट जो FOUNTAIN पेन है ये है PARKER JOTTER fountain pen. और यहाँ पे देख सकते हैं इंडिया के अंदर ये FOUNTAIN पेन अवेलेबल नहीं है। ये लगभग 1500 से लेकर के 2500 की रेंज में आता है, डिपेंड करता है किस मटेरियल का बना हुआ है। एक प्लास्टिक वर्जन आता है जिसमें बैरल प्लास्टिक का होता है, और ये जो है मेटेलिक वर्जन है जो दो ढाई हज़ार रुपये की रेंज का FOUNTAIN पेन आपको मिलता है। ये made in France fountain pen है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप क्या बहुत ही अच्छी सी आपको स्टेनलेस स्टील की मिलती है। निब इसमें देख सकते हैं आपको PARKER VECTOR की तरह का निब मिलता है, लेकिन थोड़ा सा बड़ा निब आपको मिलता है मेटेलिक बैरल के साथ। ये काफ़ी स्लीक FOUNTAIN पेन है। जो इसका सेक्शन है वो प्लास्टिक का सेक्शन है, थोड़ा सा ये निगेटिव पॉइंट इस FOUNTAIN पेन में मुझे लगा है। बाकी FOUNTAIN पेन काफ़ी खूबसूरत ये भी है। नेक्स्ट है PARKER VECTOR XL। तो ये FOUNTAIN पेन आप देख सकते हैं, ये ढाई हज़ार रुपये की रेंज का FOUNTAIN पेन है। ये काफ़ी नया FOUNTAIN पेन है। और यहाँ पे देखिए इसको, इसका निब काफ़ी बड़ा है और क्रिस क्रॉस पैटर्न में इसका parker निब मिलता है। और इसका जो फीड है वो थोड़ा सा उस तरह का है जैसा कि वाटरमैन का फीड मिलता है। शायद ये मिक्सचर है दोनों FOUNTAIN पेन का, parker का और वाटरमैन का। ये मेटेलिक बैरल आपको मिलता है, इसके ऊपर अच्छी सी कोटिंग, शाइनिंग कोट, शाइनी कोटिंग की जाती है। और ये FOUNTAIN पेन भी इंडिया के अंदर अवेलेबल नहीं है, ढाई हज़ार की रेंज में है।
अगर आप बाई करेंगे और मंगाएंगे तो काफ़ी महंगा ये आपको फाउंटेन पेन पड़ सकता है। नेक्स्ट फाउंटेन पेन है, ये है Parker Odyssey fountain pen, metallic fountain pen है, पूरा बहुत ही शाइनिंग इसके ऊपर आप देख सकते हैं। और गन मेटल का ये फाउंटेन पेन है पूरा, ये देखिए पूरा मेटेलिक फाउंटेन पेन है। इसके ऊपर पैटर्न भी आपको अलग से मिल जाता है, यहाँ से थोड़ा सा टेपर मिलता है, जो कन्वर्टर मिलेगा पुश पुल टाइप मिलेगा, और जो सेक्शन मिलेगा वो PARKER ASTER की तरह का सेक्शन आपको मिल जाता है। निब इसमें थोड़ा सा डिफरेंट आपको PARKER JOTTER की तरह का निब इसमें मिल जाता है, लेकिन थोड़ा सा बेटर निब आपको इसमें मिलता है। कैप देखिए, कैप भी मेटेलिक कैप है और देखने में काफ़ी खूबसूरत। पीछे की तरफ से आपको फ्लैट एंड मिल जाता है, यहाँ से कोनिकल शेप में इसकी कैप मिलती है। नेक्स्ट फाउंटेन पेन है PARKER URBAN, और ये PARKER URBAN लगभग तकरीबन उनतीस सौ रुपये का फाउंटेन पेन है। बीच में से मोटा है, यहाँ से पतला हो जाता है। डिफरेंट टाइप का डिज़ाइन आपको इसमें मिल जाता है। और ये स्टेनलेस स्टील की इसकी कैप है और क्लिप आप देख सकते हैं। पीछे की तरफ से आप ये फिटिंग लगाई है और ये देखिए यहाँ पे एक काफ़ी शाइनी इसका सेक्शन है, थोड़ा सा टेपर है, क्रिस क्रॉस पैटर्न के साथ आपको निब इसमें मिलता है और ये इस तरह की फीड मिलती है। बैरल मेटेलिक है और कई कलर्स में आपको ये फाउंटेन पेन मिल जाता है। जो कन्वर्टर है वो पुश पुल टाइप कन्वर्टर भी इसमें मिलता है। नेक्स्ट है PARKER IM। ये वाला फाउंटेन पेन आप देख सकते हैं। ये फाउंटेन पेन भी काफ़ी अच्छा फाउंटेन पेन है, स्लीक फाउंटेन पेन, हल्का सा टेपर आपको मिल जाता है। ये काफ़ी प्रीमियम फाउंटेन पेन है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन सी शाइनिंग इस फाउंटेन पेन में आपको मिलती है। आगे की तरफ से थोड़ा सा टेपर ये मिल जाता है। क्लिप स्क्रू क्लिप आप देख सकते हैं, एक बेहतरीन सी क्लिप मिलती है आपको। मेटेलिक फाउंटेन पेन है, ये प्लास्टिक का सेक्शन है लेकिन काफ़ी अच्छी प्लास्टिक, ये बेटर प्लास्टिक आपको मिलती है। अंदर की तरफ ये स्टेनलेस स्टील फिटिंग, कन्वर्टर वही आपको सेम आपका पुश पुल टाइप मिलता है। और निब इसमें देखिए एक बेटर निब आपको इसमें मिल जाता है। नेक्स्ट जो फाउंटेन पेन है PARKER SONNET, ये one of the best fountain pen है parker का। और यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह का स्ट्रेट लुक के साथ ये फाउंटेन पेन मिलता है, लेकिन वन ऑफ द बेस्ट और one of the best balance fountain pen मैं कहूँगा इसको है। ये बहुत ही बेहतरीन फाउंटेन पेन है। बैरल आपको इसमें ब्रास का बैरल आपको मिलता है। जो कन्वर्टर है वो भी आपको प्रीमियम कन्वर्टर इसमें मिलता है। ये यहाँ पे स्टेनलेस स्टील की फिटिंग है, उसके ऊपर आपको एक अच्छी सी ग्रिप मिलती है, काफ़ी लंबी ग्रिप है। निब इसमें काफ़ी बड़ा सा निब आपको मिलता है, जैसा कि PARKER FRONTIER में निब है उसी तरह का निब आपको मिलता है, लेकिन ये बेटर बना हुआ निब है और काफ़ी बेहतरीन चलता भी है। मेरा फेवरेट फाउंटेन पेन है और मुझे सबसे अच्छा इस पूरी सीरीज़ में ये फाउंटेन पेन लगता है। देखने में भी काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी प्रोफेशनल फाउंटेन पेन ये मुझे लगा है। नेक्स्ट फाउंटेन पेन है आइकॉनिक Parker 51। ये फाउंटेन पेन पहले जब आता था तो एक डिफरेंट मटेरियल के साथ और डिफरेंट फील के साथ फाउंटेन पेन आता था, बेटर फाउंटेन पेन होता था। आजकल जब दोबारा से लॉन्च किया है इस फाउंटेन पेन को तो इस तरीके का ये फाउंटेन पेन आपको मिलता है। यहाँ पे निब इसका थोड़ा सा डिफरेंट कर दिया गया है और हुडेड निब ये आपको इस Parker 51 में मिलता है। 7000 से 8000 की रेंज में ये फाउंटेन पेन मिलता है और इसका जो आपको कन्वर्टर है ये भी आपको प्रीमियम कन्वर्टर मिलता है। जो पुराने Parker 51 होते थे वो बेटर फाउंटेन पेन थे और बहुत बेहतरीन फाउंटेन पेन थे और इसकी प्राइस रेंज काफ़ी ज़्यादा है। जो आपके गोल्ड के साथ आते हैं वो काफ़ी महंगे फाउंटेन पेन आते हैं। इसके बाद जो फाउंटेन पेन आता है सबसे प्रीमियम फाउंटेन पेन वो है parker डुओफोल्ड। वो मेरे पास नहीं है लेकिन वो 35,000 से 45,000 की रेंज के बीच का फाउंटेन पेन है और इंडिया के अंदर भी आपको वो मिल जाएगा। तो दोस्तों ये हैं सारे फाउंटेन पेन और अगर आप मुझसे पूछे कि मुझे सबसे अच्छे फाउंटेन पेन इनमें से कौन-कौन से लगे हैं तो नंबर एक पर मैं रखता हूँ Parker Sonnet को। ये मेरा सबसे फेवरेट फाउंटेन पेन है parker की सीरीज़ में और सबसे बेहतरीन सबसे बैलेंस फाउंटेन पेन ये मुझे लगता है। चलने भी इसकी क्वालिटी सबसे बेहतरीन है। नंबर दो पर अगर मैं रखूँगा तो PARKER VECTOR को रखूँगा। तो आप अगर बाई करना चाहें लो रेंज में तो PARKER VECTOR fountain pen आप बाई कर सकते हैं। ये चलने में भी बहुत अच्छा है और जैसे जैसे आप इस्तेमाल करेंगे वैसे वैसे इसकी क्वालिटी भी बेटर हो जा होती जाती है। एक थोड़ा सा प्रॉब्लम प्लास्टिक वाले फाउंटेन पेन में ये है कि यहाँ पे देखिए क्रैक आ गया है। कुछ कुछ फाउंटेन पेन में इनमें क्रैक आ जाता है, लेकिन वो आपकी किस्मत के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप बाई करना चाहें तो Metallix फाउंटेन पेन बाई कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे है PARKER ASTER। ये भी मुझे फाउंटेन पेन काफ़ी बेहतर फाउंटेन पेन लगता है। बहुत ही बेहतरीन सी इसके ऊपर कोटिंग की गई है, लेकर कोटिंग की गई है, देखने में काफ़ी खूबसूरत है और चलने में भी बैलेंस है। जब स्टार्टिंग में मैंने बाई किया था तो मुझे इतना अच्छा नहीं लगा था, लेकिन धीरे धीरे जब मैंने इस्तेमाल किया तो ये काफ़ी बेहतरीन आपको 1300 से 1500 की रेंज में फाउंटेन पेन मिलता है। और चौथे नंबर पे Parker IM, तो ये फाउंटेन पेन भी मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी बैलेंस फाउंटेन पेन है और देखने में भी एक प्रोफेशनल लुक आपको देता है और चलने में भी काफ़ी अच्छा फाउंटेन पेन ये है। तो दोस्तों ये थे सारे फाउंटेन पेन। दोस्तों एक छोटा सा सरप्राइज आप लोगों के लिए है, ये PARKER Beta Neo ये गिव अवे के लिए मैंने रखा है और 19 तारीख यानी कि नेक्स्ट संडे को मैं रिजल्ट घोषित कर दूंगा। आपको करना क्या है, आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है, एक कमेंट लिखना है और आप हकदार हो सकते हैं इस फाउंटेन पेन को जीतने के। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं इसी तरीके से आपके लिए नए नए वीडियो बनाता रहूँगा। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।